निक्की तॉमबोली जो है घर से बाहर किंगं से दोस्ती रखना चाहती है और क्यों उसको जो है रूभिनव के बारे में अब उसकी सोच बदल गई है और खास करके अभिनव शुक्ला के बारे में तो live film में राहूल महाजन के साथ निक्की डिसक्स कर रही थी, निक्की ने राहूल महाजन को कहा कि ओновम अपने घर में जबो भी पाटी करो पुलाना हुझे। तुम लोग करते हो house party तो राहुल ने बुला हाँ कभी कभी करते हैं वैसे तो हमारा खाना अकसर रोज बहार से आता है diet food आता है पर मैं जब भी करूँगा तुझे ज़रूर बुलाओंगा लेकिन तू बाहर जाकर किस-किस के touch में रहेगी तो निकी कहती है देखो मैं तो राहुल वैदे के touch में ज़रूर होंगी वो तो मेरा दोस्त है जान वो मुझे बहुत पसंद है एजाज विकास क्योंकि वो मुझे अच्छा लगा और रुबीना अभिनाव से भी मिलने में कोई इश्यू नहीं है लेकिन अभिनाव को मैं कभी अब चाहकर डिस्रिस्पेक्ट नहीं करूँगी कभी भी नहीं करूँगी और पहले शुरू-शुरू में मुझे पता नहीं था मैंने वह सारी चीज़ें बोल दी लेकिन अब जो है मैं बाहर जाकर आई हूँ और इस में मुझे पता चला है तो मैं अभिनाव को कभी भी डिसर्स्पेक्ट नहीं करूँगी और जहात कर्शी की बात है वो दो बाती ऐसी बोलती है कि गुस्सा आ जाए लेकिन बाहर जाकर आई हूँ और अभिनव की कभी disrespect नहीं करूंगी ये बात जो है उन्होंने specifically कही उन्होंने ये भी कहा कि हाँ अगर अभिनव ने कुछ बोला तो मैं सिर्फ जवाब दूंगी लेकिन उसको जो है मैं कभी disrespect नहीं करना चाहती है तो एक बात तो तैह है कि जब बाहर गई थी उन्होंने ऐसी चीज जरूर कुछ देखी है जिसके बाद उन्हें ये realize हुआ है कि अभिनव कभी भी किसी के बारे में भी बैक bitching जो है खासकर निक्की के बारे में तो नहीं करता है और अगर उन कि बात होती है अभिनव और उबीना के बीच में तो मैंने देखा है जाधा-तत्र सिरफ और जास्मीन को लेकर होती है क्योंकि जास्मीन जो है उन्हों की common friend है लेकिन निक्की को लेका जो वो लोग सोचते थे उन्होंने साफ साफ बोला था कि निक्की हमें ऐसा लगता है उसके बाद निक्की जो है उनके साथ बैठना उन्होंने शुरू किया था लेकिन निक्की ने ये बात साफ बोली कि मैं अभिनव को कभी भी डिसिस्पेट नहीं कर सकती म मुझे जो है लगता है कि वो बहुत अच्छा इंसान है तो एक बात होता है कि निक्की जो है रुबीना के बारे में नहीं लेकिन अभिनव के बारे में ये जरूर मानती है कि अभिनव के साथ जो है निक्की को दोस्ती जरूर रखनी है